हेलो माई देट फेंड वेलकम टो माई चनल इगनु हल्पक सेंटर आज मैं आपको बताने वाला हो कि इगनु ने अपना पॉर्टल एडविशन के लिए अब ऑपन कर दिया है उन्होंने आज उसके बाड़े में पूरी डिटेल जानेंग की एडविशन का क्या प्रसिजर है क किसumuz तरह से होगा कर सकते हैं इस यह सबसे पहले में अगर आपने इस चनल को सब्सक्राइब कर लिज wondered प्लीज इसे सब्स्राइब कर लिए क्योंकि हम कंटिन्यू आपको अपडेट दे रहे हैं इगनू से रहे हर वीडियो आपको बना के दे रहे हैं जिसमें आपके काफी हेल्फ हो रही है हमारे पास काफी कमेंट्स आ रहे हैं इसे हमें भी अप्रिस्ट मिलते हैं हम सब्सक्राइब जाते हैं यहां पर लिखा वैलकम टो जुलाई 2021 क्योंकि अब जो सेशन है वह जुलाई 2021 का स्टार्ट होगा यहां पर आप क्लिक करेंगे अब इनके साथ सब्सक्राइब पंदरह जुलाई तक का इनों टाइम दिया है बाट यह पंदरह जुलाई से आगे सब्सक्राइब जाता है अब अब इसके प्राइब बहुत टाइम आप पस तो टैंसलिक नहीं है आप कंटिनुस के लिए देख सकते हैं इसके सासाथ इन्होंने एक चीज़ा होता है कि जो स्टी और स्ट के जो स्ट्ट है वह अगर अपलाई करते तो वह अपना जो सार्टि है एक्जमसन के लिए क्लीम कर दिया है तो उनका दोनों ही डिजैक्येक्ट होने के चांसेस होंगे यह इन्होंने ससलिक लिए कहा है इसके बाद हम देखता है कि इनने क्या कहा है शृष्टन जारी की है हो हम आपको डिटील होता आपको चलिगा है सबसे फसे हैं के लिए द सब्सक्राइब पर्ट पर देखते हैं यह पर इसके बाद थ्री एर्स का है मेडियम हिंदी न्यूज्स दोनों है और उसका कोर्स का नाम जो है इसके अलावा इसके अलावा इस सब्सक्राइब चीज़ है यह आपको कुछ खास ने इसके लिए एक बात करते हैं इसके लिए कंडिशन एक बार चेक करते हैं दो सल का कॉर्स होता है यह मास्टर इस्टुटिज ओपन लेनिंग कॉर्स है कॉमर्स स्टुट है इनके लिए है है eligibility कौन है eligibility वो है जो आप बी ऐस सबसें अगर Master में है तो किसी भी डिड्री प्रग्राम ने आपने कर रखा है तो वह अप eligible है उस वह को करने के कि कोई बी दिग्री कोई भी प्रों कोई भी रिकार सब्सक्राइब कर रहा है तो आप मास्टर के लिए एलिजबल होती है इसके असाद सब्सक्राइब कर रहा है इसका पंद्रह हजार पर फीस है फॉस्ट यर आपको 75,000 रुपीस देना होगा प्लस टूहंड़ेज़ प्लस टूहंड़ेज़ आपको पेई करना होगा फॉस्ट यर के डिविजन में रजिस्टेशन फीस रजिस्टेशन एक इसन का एक ही बार होता है इसलिए आपको फॉस्ट यर में 77 रहेंगे और उसके बाद जो सेकंड यर उसमें सिर्फ आपको 75 रहे इनों दे रखा है इसके असाथ इनों रिजनल सेंटर दे रखा है यह जो फीस स्ट्रक्चर है यह हर कॉर्स का रिटेल में दे रखा है डिटेल में कि कहां पर क्या है सब्सक्राइब थोड़े पहले आपको बिया जी कि बार मतीद आता चलिए हम बीजी में पीक बार देख इसके लिए क्या फीस श्रॉक्ट्टर है यहां पे दे रखा है इनोंने eligibility say 10 प्लस 2 किसी बी जगह से आपने किसी भी इसकोल या बोड से कर रखा है तो आपको बस 10 प्लस 2 कर रखे तो आप बीजी के लिए बीय के लिए एलिजब्ल है आप इसमें पिस्टर काई के रहा है एक्यासी रुपे लेंगे तीन साल के कोर्स है पर यह आपका 27 सब्धार रहेगा लेकिन फर्स तेर में आपका रिजिस्ट्रेशन फीज दो 200 रुपे पेए करना होता है इसलिए उसमें आपको पेए करना होगा 2900 फीज फरे इस्टेर में सब्सक्राइब करना पड़ेगा यह आपके कोर्से सब्सक्राइब करवाती है इसके अलाबा इगनू कुछ ऑनलेन कोर्स भी करवाती है यह है उनका साइड इनका साइड अलग है इनका साइड पुछिए इसमें इसके अलाब कर्स देख रहे हैं नहोंने ऐड किये हैं जो इस साल इनका इनका पेकों है अब इसमें ऑनलाइन भी डाल दिया उन्होंने इसके अलावाई सबक्राइब कोर्स देख रहे हैं काफी कॉर्सेज उन्होंने एड किये हैं जो इस साल इन्होंने एड करके आपके लिए आपको बैचलर के डिग्री होनी है हिंदी कोर्स है यह कि के कि कोर्स ही हिंदी है अमें हिंदी तो आपको हिंदी ही है जिरसे ने फियस्टेशे के बात करें तो फियस्टेशे 6,000 रपीस पार एनम है और इसका जो टोटल फेमिंट है वह है आपका 11,000 रपीस दो साल का कॉर्से मैकिसमा आप चार साल में को गुप्लीट कर सकते हैं जमकि अगर मैं और फियस्टेस में होता है वहां और या किसी भी वीकेंड पे आपको क्लास झी आती है है आपके study center में classes होती है वहां पर लेक्चर से बात करने को मिलती है यह सारी चीज फैसेटिया आपको offline classes जो distance education है उसमें मिल जाती है but online में आपको सारी study material वीडियो सब कुछ आपको online दी जाएगी कि इडिविशन लेते वाग किन चीजों का हमें ध्यान रखना तो सबसे जरूरी बात है एडिविशन करते वाग सबसे पहले आप क्लिक करेंगे क्लिक है तो न्यू रिजिस्ट्रेशन आप जब यह रिजिस्ट्रेशन कर देंगे इसमें आपको डिटेल है कि नेम फुल नेम सब कुछ आपको डिटेल देने के बाद एक लोगिर आड़ी यूजर आड़ी और पासपड बनेगा यह यूजर आड़ी और पासपड कहीं भी अच्छे से नोट करके रिकॉर्ड करके आप रख लिजे कि यह आपके बहुत काम आएगा अगर इसे बोलते तो कही प्रॉलम आती है तो आप उस रिजिस्ट्रेशन यूजर आड़ी और पासपड को सम्माल के रखीगा जो यहां पर दिया हुई सम्माल के हमें से रखीगा बहुत काम गया इसके बाद फर्स्ट पेज में तो आपका रिश्ट्रेशन में आ जाएगा नेम आपका डालना होग कर्स के बारे मैं टालना हो कौछ सा कॐर्स ले डालना होगा आपका बाद के बाधि on के लिए खुछ चिजयों का बहुत द्वान रखना के नॉत है हमें कि चीज़ चाहिए हमका फोटो फोटो चाहिए आपका सिंनेशर चाहिए आपका ए pag abus नौर्मड्य 10 का सलीबर इसका अ तो वहाँ पे जो eligibility था वह 10 प्लस टू तो 10 प्लस टू का certificate चाहिए तो वह सारी certificate की capacity अंदर रखा है कि कितने सब्सक्राइब आपका 200 कीवी से ज्यादा करनी होनी चाहिए अगर किसी कोर्स के लिए सब्सक्राइब करने पड़ेंगे उसके लिए भी 200 की का ही रखा गया है बस इसके अलाव बीपेल सरी पर लोब पर डिलन यह सब चीज़ आपके पास है इसके अलाव ही फोटो को कर सकते हैं इसमें को इसन जब एक बार प्रोसेंग में दिखाया तो 24 गंडे के अंदर अपडेट हो जाता है और आपके अड़िशन कंफर्म होने में थोड़ा सा टाइम लगता है तस से पंदो दिन में ताइम लगता है उससे पहले आपको एक नंबर दी जाएगी वो कंट उससे आप रखें तस से पंदो दिन में अड़िशन कंफर्म होते हैं आपका आई-कार्ड भी आपके पैनल पे अप्लोड हो जाएगा आप जो रेजिट्रेशन में ने कहा था कि रेजिट्रेशन का लोगिन एडी यूजर एडी और पासपर्ट रखना है उससे लोगिन करक करने के बाद अगले पेच पे जाएगी क्या कोर्स लेना है क्या चीज़ है सब कुछ आपको लेना पड़ेगा यह आपकी एडीशन का पूरफ प्रसीजर है गाइस अभी आपके पास टाइम है आसानी से टाइम बेना के फुरसत में बैठके एडीशन लीजिए कोई इसो न छ आपको अपकी कन दी टेरहा है तैंक यह आपको कर लाद वाची के एडियो तैंक यह आपकी सो टाइम है सब कर राद इसका जाता है